तो इस वक्त आतंकियों साजिश से जुड़ी एक बड़ी खबर आ रही है हरिद्वार से गिरफतार किये गए चार संदिक दातंकियों ने संसेनी खेस खुला सकिया है अबर ये है कि आतंकियों की निशाने पर अर्ध कुम्ब में आठ फरवरी को होने वाला महास्नान था सुमबतिय मावस्या के दौरान हरिद्वार अर्ध कुम्ब में लाखोश रधालों के जुटने की संभावना है और इसी का फायदा आतंकियों उठाना चाहते थे आतंकियों की साजिश थी कि वो एक ऐसा माहौल बनाए जिससे एक बड़ी भगदर मज जाए और सैकडों कीमती जाने चली जाए और ये प्लान और कहीं नहीं बलकि सीरिया में बैठे आतंकियों के आकाउन नहीं बनाया था इस तरह के प्लान का मकसद ISIS के खौफ को दीश में फैलाना था लेकिन वक्त रहते खूफी एजेंसियों ने इस प्लानिंग को नाकाम कर दिया तो सीरिया में ISI के जो हैंडलर्स है ये वहाँ बैठ कर प्लानिंग कर रहे थे किस तोरह से देशित गर्दी हर तरफ फैलानी की इनकी मंशा थी जो संदिध गिरफ्तार किये गए है इनके पास से कई एहम जानकारिया मिल रही है अर्द कुम्ब में जो आठ फरवरी को सोमवती अमावस्य का इसनान होना था ये इनकी निशाने पर था इनकी मंशा थी कि भीरबार वाले लाकों पे हमला किया जाए और देहशत वैलाई जाए सोनु सिंग हमारे साथ जूड़ चुके हैं सोनु वाकरी जो जानकारिया मिली हैं बहुत ज़ादा चौकाने वाली हैं और किस तुरीके से क्या क्या वो जगे हैं जो इनकी निशाने पर है बिल्कुल ठीक का शुरता आपने चुकी जो आतंकी ग्रबतार किये गए हैं इनके आका विजेसों में बैक कर एक रहनीती बनाते हैं और उनके बाद रहनीती को धरातल पर उतारने के लिए खुकम देते हैं और इस हुकम का तालीम जो है जो ये पकड़े गए आतंकी है ये करने जा रहा है थे फ़जरी महा में जो आठ तारिक को सुम्बती हमावस्ते के दिन अर्दकुम का दूसा इस्नान होना था उसमें चुकी भीर काफी होनी थे मौसम में ही बदलाव आ रहा है ऐसे में बड़ी तादाद में लाखों की तादाद में जो शुदान होने थे उन पर इनका टैक होना था निशी तोर पर जो खुपिया तंत्र है उसके अलट रहते उस हाथे से तो बचा लिया गया है लेकिन अभी खुपिया तंत्र और हुट्राकंट की पुलिसिंग है वो कितना तयाहर है ये एक सेवाल खड़ा हो रहा है इनके निशाने पर हज़वार का अर्दकुम और उसके अलावा जो हज़वार के आजपास और देरादुन के आजपास की जो ट्रेने है वो ट्रेने वीजिए और इसके अलावा जो केंद्र सरकार के समाम मेकपून संस्थान है उसमें से आये में वी एक संस्थान है यानि इ बहुत जगे इनकी निशाने पर थी, आपसे आगे इंपूट हम लेते रहेंगे, जानकारिया लेते रहेंगे, लेकिन किस तुरी किस साजिश की तयारी थी ये भी बताते हैं। लेकिन पहले ये जान लीजिए कि इस साजिश का खुलासा कैसे हुआ। दिल्ली पुलिस ने जिन चार लड़कों को पिछले दिनों हरिद्वार से रेस्ट किया है, उनकी उम्र 19 से 23 साल के बीच है। एक लड़का अखलाक पुरूरकी के पॉलिटेकनिक कॉलेज में थर्ड इयर का स्टुएंट है। बाकी तीन पुरूरकी में पी एक स्टुएंट है। एक संदिक दिमेराज आईरवेद का स्टुडेंट है। सूत्रों के मुताबिक पूश्टाच में संसनी खेज खुला से हुए हैं। पता चला है कि संदिक्ध सीरिया और इराक में आईस हेंडर्स के साथ वीओ आईपी, वाटसेप और फेस्बुक के जरिये टच में थे। अर्ध कुम्भ में आठ फरवरी को ब्लास्ट करने की साजिश थी। ना सिर्फ अर्ध कुम्भ बलकि 26 जनवरी या उससे पहले दिली अंसियार में सिटी वाप, साकेत, डीलेफ, वसंत कुंज और नोईडा के ग्रेट इंडिया पैलिस को निशाना बनाने का भी प्लान इस खुलासे के बाद हरिद्वार में सुरक्षा इंतजाम को चाक चौबंद कर दिया गया है। को दहलाने की साजिश की तरफ इशारा किया गया था। उपर से पाकिस्तान में हुए आतंकी हमले के बाद माना ये भी जा रहा है कि वहां बैठे आतंकी ग्रुप भारत के खिलाफ कोई बड़े हमले को अंजाम दे सकते हैं। हरिद्वार से नरेश गुपता, इंडिया 24 से वग्रुप तो अर्दकुम किस तरह से निशाने पर रहा है? आठ फर्वरी को जो इस नान होना था वो निशाने पर तो इस वक्त एक बड़ी खबर आ रही है। हरिद्वार रेल्वें स्टीशिन पर एक संदिग्द बैग मिला है। बैग में बम जैसे संदिग्द चीज के होने की आशंका जताई जा रही है। मौके पर बम निरोधक दस्ता पहुँच चुका है। तो जिस वरा से हम बता रहे हैं कि हरिद्वार अर्दकुम्ब टागेट है आतंक्यों का और 8 फरवरी को जो इस नान होना था उस पर एक बड़े धमाके की साजिश रची जा रही थी इस बीच ये वाकरी बहुत एहम खबर आ रही है। जिसरा से संदिक्द बैग मिला है जिसमें बम होने की आशंका जताई जारी बैग कहां से आया है। कौन इसे छोड़ के गया है बम निरुद्द के दस्ता वहाँ पर मौजूद है। बड़ी खबर इस वक्त हरिद्वार से मिल रही है। तो आतंकियों की निशाने पर हरिद्वार में चल रहा। अर्ध कुम्ब था बड़े ब्लास की वहाँ पर एक साजिश रची जा रही थी जो संदिक्द गिरफदार किये गए है। उनके पास से ये जानकारी मिल रही थी। और ये जो पूरी प्लानिंग हो रही थी ये सीरिया में बैटे उनके हैंडलर कर रहे थे। चुकि आठ फरवरी को जो इसनाल होना था उसमें बड़ी संक्या में श्रधालू पहशने वाले थे। और इसी काम कहीं न कहीं फायदा उठाने की कोशिश आतंकी करना चाहते थे। लेकिन उसके पहली उनकी साजिश कुन्ना काम किया गया। नरेश गुपता हमारे साथ है हरिद्वार से जानकारी देने के लिए। नरेश इस बैग के बारे में क्या कुछ पता लग पाया है कहां सी ये बैग आया है और आप ही क्या जानकारी है। इस बैग को देखते हुआ है और डॉग स्कॉर्ट के साथ साथ त्याग में बम दिपोजल दसने को बुला लिया गया है। करीब एक घंटा हो गया है। और डॉग स्कॉर्ट और बम दिपोजल दसने हैं इस बैग को खोलने हैं प्रियास कर रहे हैं। आज पास की दुगानों को भी बंद करा दिया गया है। पूरे इलाके को अभी खाली करा गया है, दुकानों को बंद करवा लिया गया है। और आप बैक खोलने की कोशिश हो रही है, तब पता लगेगा इसके अंदर है क्या। बैराल जो आतंकी पकड़े गए हैं, इनसे पूछताज में बहुत सारी एहम जानकारिया मिली हैं आतंकीों की निशाने पर। ना सिर्फ अर्धकुम्ब था, बलकि रिपब्लिक डेज से पहले देश की राजधानी दिल्ली भी थी इनकी निशाने पर। इन्हें सीरिया में बैठे इनकी आकाओ ने राजधानी और उससे सटे इलाकों में बड़े मॉल्स को निशाना बनाने के आदेश दिये थी। नैशनल हेरल्ड को लेकर आज लखनों में एक बड़ी बैठक होने वाली है, नैशनल हेरल्ड को चलाने वाली कमपनी, Associated Journals Limited की आज लखनों में एक एहम बैठक हो रही है, इस बैठक में कमपनी के साथ 162 शेर होल्डर्स हिसा ले रहे हैं, शेर होल्डर्स की इस बैठक को गेराफ करेंगे, तो पूर करमचारी को कहना है कि 1999 में लखनों स्थेत हेरल्ड का मुख्याले बंद कर दिया गया था, लेकिन दिली में ब्रांच ओफिस 2008 तक चलता रहा, और वहां करमचारी को बकाय का दुगना बुक्तान किया गया, जबकि लखनों के करमचारी के साथ ऐ इनकिना ब्रांच तो इसकी पहले जो इंप्लोईज है, इनसे मुलाकात भी की जाएगी, जिसरे से ये धर्ने पर बैटे हुए हैं, इनसे मुलाकात मोधिलाल वोरा करेंगे, जाने कुशिश की जाएगी, कि इनकी मांग क्या है, और कैसे ये चीज़ों को देख रहे हैं, क् शायद हो सकता है यह समझ जा रहा है कि यह जो मुलाकात है इसके बाद सारी चीज़ेंद तैह हो कि क्या यह धरना करते हैं या नहीं करते हैं विवेक तिवारी मारे साथ इस कबर पर जानकरी देने के लिए जुरे हुए विवेक ये बताईए कि मोतिलाल वोरा के साथ जो बैटक होने वाली है ये कब होगी और लगता है इस बैटक के बाद जो एक विवाद चल रहा है जो इंप्लॉईस कह रहा है कि उनको नहीं उस तरीके से पैसे दिये गए जो दिली के करमचारियों को दिये गए ये तमाम में यंग इंडिया ने टेक ओवर कर लिया था लेकिन एजेल की जो प्रापरटीज है उसको अभी तक यंग इंडिया पूरी तरह से टेक ओवर नहीं कर पाई ये इसकी वज़ा ये है कि एजेल के शेर होल्डर्स की जो आपचारिक बैठक होनी चाहिए इस मसले को लेकर वो यंग इंडिया को ट्रांसफर हो जाए इसके लावा कुछ और फॉर्मिल्टीज है जो होनी है मौतिलाल औरा लखनओ में आ चुके हैं वो एक होटेल में रुके हुए है हमारे पीछे नेशनल हेरल्ड के पूर करमचारी है पूर इसमें नेता भी है जो करमचारी यूनियन क नेता हैं इनके पास कल कॉंग्रेस के कुछ नेताओं के द्वारा मुतिलाल वोरा ने संदेश भुजा था क्यों बातचीत करना चाहते हैं बातचीत कब होगी कैसे होगी इसके बारे में अभी कुछ तहीं नहीं जो शेर होल्डर्स की बैठक हो नहीं वो इसी जगे पर हो नही वो शेर होल्डर्स की बैठक बुलाई गई है देखते हैं कितने लोग आते हैं कितने लोग नहीं आते हैं हमारे साथ राकेश मड़ी पांडे जो है जो एजेल के करमचारी यूनियन के पूरू नेता रहें राकेश मड़ी जी एक बात हमको ये बताईए कि आज जो शेर होल रिसारी देनदारिया जो है वह हम लोग की थावत रुख जाएंगी और वह एंग इंडिया को देकर के एंडिया की तरफ से गाजी परिवार को उसका हसासरा हो जाएगा राकेश्मणी जी दूसी चीज़ बताएगे कि आप लोग यहाँ पर अंशन कर रहे हैं क्या मोतिलाल बोरा की तरफ से कोई संदेश आया है मोतिलाल बोरा की तरफ से तो नहीं लेकिले यूपी सी सी कागरेस कविटी के कुछ पदा धिकार यहां आये थे कि आप लोग अपना यह जो अपने परिवार का मामला है इसको हटाते हुए कुछ पार्ता करने के काम करें लेकिन हम लोगों ने कहा कि जो भी हमारी मांगा है दिल्ली यूनिट जो हमारा साखा कार्याला है उसको जो भुक्तान दिया गया है उसी के परपेथ में हमारे दिल्ली के जो मुख्याले के जो करमचारी है उसी के हिसाब से उनका भुक्तान दिया जाए हम मुकदमा जी चुक है लेकि वो हाइ कोट में लम्बिद किये हुए है और उसे लाल बोरा यहां आएंगे या आप लोग वहां जाकर बात करें हम पूरी कोशिश रहेगी कि हम उनके एजियम को नहीं होने देंगे मोटिलाल बोरा को इस बात के लिए बात करेंगे कि वह हमारे मंच पें आके हमारी पूरा चाहरें वहो गया तो उसके बाद इनकी सुनवाई करने वाला कोई नहीं होगा तो यह इनके लिए भी करो या मरो का सवाल है यह चाहते हैं कि यह आम सवा ना हो और वह मामला जो ट्रांसफर और प्रपर्टीज का है वह लटका रहे ताकि इनकी बात भी सुनी जाए द पाहल पर बरवारी और बंगाल की खाली से नमी लेकर आ रही हवाओं के कारण नौथ इंडिया में कडाके की ठंड पार रही है बेघरों के लिए काम करने वाली संस्था सेंटर फॉर होलस्टिक डिवेलेप्मेंट ने दावा किया है कि ठंड की वज़े से दिलियम पिछले साथ लोगों की मौत हो चुकिए ठंड की वज़े से अभी तक क्यों नहीं इस पर आक्शन लिया गया जाएगा जब सरकार मानेगी की बद इंतजामी है लेकिन अगर आप्रों की है रिजेश मैं आपसे अपडेट लेती रहूंगी और इस वक सीधे जैपूर का रुक कर ले किया है 25 जनवरी तक चले वाले इस साहितिक महाकुम में 20 देशों के 25 भाशाओं के 220 से भी ज्यादा बक्ता अश्रामिल है सीध दस्वीरे आप देख रहे हैं 2006 में शुरू हुए साहितिक मेले में दो लाग से भी जादा लोगों के आने का अनुमान है जैपूल रिचा फेस्टिवल में असल ग्रुप की चैर्मन डॉक्त्र सुभाज चंदरा की आत्मकता पर एक चर्चा भी होगी जैपूल रिचा फेस्टिवल ग्रोलियम विलियम कम बैक पाइस्टान के निख्य मंत्री मत्मरा राजे धी पहुंचे ही हुई है धी प्रजुलन के साथ आगाज हो चुका है इस पार लिटरेशर फेसिवल का उल्य करना गाजे झालिटरेश फिर अबाजाब खाजबा भडता यजी पाजार ऑाजेश्टान तर्यूंचे प्रजूंचे मिंस भी प्रिबट निस भी प्रजूंचे 12ं इस पूसूंचे पूस्त प्रजूंचे इस पूस्तिंप बदूत इस जिए रहां झालिव खृच्छ you create employment, you build economic growth in the cities and town growth in the cities and towns. Please welcome the Chief Minister of Rajasthan, Vasundra Rajay Sindhya, who has understood this and taken this to a new height. Ma'am. I have a vested interest. So, very warm welcome to you all. Thank you, Sanjay. Thank you, Namita. Thank you, Willy. A very, very warm welcome to the celebration of words that we have now for the ninth time happening here in Jaipur. Absolutely right, Sanjay. I cannot imagine that nine years ago I sat over here. One could see the lawns. One could enjoy the Darwara Hall. There were 15 people or 20 people at the time. But within a few years, I noticed that when I went to, when I visited the Darwara Hall again, it was crammed, crammed full. And it is the only place which is the greatest equalizer. Because you walked in there, and of course, everybody got up and said, what about a chair? And there were so many glares, I could have disappeared into the ground. So this is the one place that you come to get away from it all. All those wonderful things that you talked about, Sanjay, yes? But for me, it's like going back to childhood. It's about going away, sitting right here to different parts of the world and to a magical world, which tells you about so many different things all in one go. All I have to do is pick up one book, and that takes me somewhere. And at the same time, a half an hour later, if I pick up another book, that takes me somewhere else. I want today to thank all those creators of dreams, all those who have brought views, thoughts, and ideas on the ground for all of us to talk about, to discuss, and to enjoy. This huge Mela fair of all the wonderful people from across the world who come to celebrate this with us every year. As a child, I remember, one thing that I was passionate about was books. As a child, I remember having to read under covers, and I think lots of you must have done that. The torch, and just under the covers, because you're not allowed to read. And to date, I don't think I can, and there are many people here, I don't think many of us can go to bed without reading a few pages of...